दोस्तों All India Institute of Medical Science AIIMS Delhi में जो है शानदार वैकेंसी निकल के आ चुकी है CRE. CRE का मतलब ये होता है friends, common recruitment examination for AIIMS, यानी इसके अंतर्गत जो है नॉन टीचिंग जैसे पोस्ट पे वैकेंसी, नॉन फैकल्टी जैसे पोस्ट पे वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। और इसमें वेरियस पोस्ट है, ग्रुप बी और ग्रुप सी टाइप के। अब ये करता क्या है फ्रेंड्स, तो आप सबको पता है ये जो है एग्जाम कंडक्ट करता है हर साल। जो भी कैंडिडेट्स बारहवीं पास होते हैं वो एग्जाम आ, मतलब फॉर्म भरते हैं और एग्जाम देते हैं। और ये जो है एम्स में एडमिशन कराता है, जैसे बीएससी नर्सिंग हो गया या एमबीबीएस जैसे कोर्स हो गए, तो सभी एम्स में ये एडमिशन जो है कराते हैं। तो इस जो है इंस्टीट्यूट के अंतर्गत वैकेंसी निकाली गई है, तीन हजार से ज्यादा पद, पद रहने वाले हैं। अगर हम बात करें इस वैकेंसी में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जूनियर इंजीनियरिंग सेक्शन में वैकेंसी है, इसके अलावा अकाउंटेंट सेक्शन में वैकेंसी, यहाँ देखिए जूनियर इंजीनियरिंग के सेक्शन वैकेंसी है, इसके अलावा junior administrative officer and office assistant जैसे पोस्ट पे है। इसमें हर तरह की जो है क्वालिफिकेशन वाले लोग फॉर्म को आवेदन दे सकते हैं। यहाँ तक कि योगा की वैकेंसी है, एलडीसी की देखिए यहाँ पे पद निकाली गई है, लोअर डिवीजन क्लर्क देख रहे ना, एम्स मंगलगिरी देख रहे ना, यहाँ पे बारहवीं पास बोला गया है। तो इस तरह के शानदार वैकेंसी जो है इसमें निकाली गई है। आपको एक बार नोटिफिकेशन पढ़ना है फॉर्म भरने से पहले। हॉस्पिटल अटेंडेंट ग्रेड थ्री की वैकेंसी है, इसमें देखिए मैट्रिक पास है तो आप फॉर्म भरेंगे, देख रहे ना, हॉस्पिटल अटेंडेंट ग्रेड, इसके हॉस्पिटल अटेंडेंट ग्रेड यहाँ पे बिलासपुर में है और यहाँ पे देख रहे हैं ना, इस तरह से आपको क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया है। तो इसके अंतर्गत जो है ये वैकेंसी निकाली गई है। बारहवीं पास भी वैकेंसी यहाँ देखिए आपको जो है सिक्योरिटी कम फायर जमदार की वैकेंसी है, जिसको फायरमैन आप बोल सकते हैं। तो ये वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। तो कई अलग अलग तरह के पदों पे वैकेंसी निकाली गई है, पचास प्लस यहाँ पे पद है। ड्राइवर की वैकेंसी यहाँ देख सकते हैं एम्स पटना में, यहाँ पे दसवीं पास यहाँ पे रखी गई है। इलेक्ट्रीशियन की वैकेंसी है जो कि आप देख सकते हैं दसवीं के साथ साथ आईटीआई पास होने चाहिए। तो ये यहाँ पे आपका जो है क्वालिफिकेशन रहने वाला है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आइए जानते हैं इस वैकेंसी के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। फॉर्म भरने से पहले आप लोग एक बार इस नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ेंगे। देखिए आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पे आना है, All India Institute of Medical Science. मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, क्लिक करके आप यहाँ आ जाएंगे। यहाँ पे आपको रिक्रूटमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए common recruitment examination for AIIMS, CRE AIIMS, इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको इस तरह से जो है फॉर्म भरने का ऑप्शन आ जाएगा group B and group C post के लिए। यहाँ से एडवर्टाइजमेंट को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो एडवर्टाइजमेंट मैंने आपको अभी दिखाया यहाँ देख सकते हैं। और थोड़ा सा एप्लीकेशन फी आपको एक्सपेंशन देखने को मिलेगा, यहाँ देख रहे ना तीन हजार रुपये एप्लीकेशन फी है जनरल ओबीसी को, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस को चौबीस सौ रुपये एप्लीकेशन फी यहाँ पे एक फॉर्म भरने का यहाँ पे देना होगा। और जो भी विकलांग है उनको माफ है, मतलब विकलांग को फी यहाँ पे नहीं देना है भरने के लिए। तो ये ऐसा ही होता है। देखिए एम्स में जितनी वैकेंसी आती है ना फ्रेंड्स, फॉर्म भरने का जो फी होता है बहुत ज्यादा हाई होता है, ये होता है, ऐसे ही होता है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले एक नया रजिस्ट्रेशन करना है, फिर आपको लॉगिन करना है। तो यहाँ आप क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन का ओपन होगा, इस प्रकार से जानकारी आएगा, आप प्रोसीड करेंगे। यहाँ पे जो है आपका एप्लीकेशन का प्रोसेस दिखाया गया कि किस तरह से फॉर्म भरना है। यहाँ पे आपको प्रोसीड करना है। प्रोसीड करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे आपको पोस्ट अप्लाइड फॉर, आप कौन से पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, सभी पोस्ट का नाम यहाँ पे आपको आ जाएगा। आपको एक पोस्ट का चुनाव कर लेना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ना तो सभी पोस्ट आपको दिखाई देंगे, देख रहा ना। यहाँ देखिए data entry operator grade A की वैकेंसी है, देख रहा ना। यहाँ पे हर तरह की वैकेंसी, कैशियर है, लैब टेक्नीशियन है, इसके अलावा लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की वैकेंसी है, लाइब्रेरी अटेंडेंट की वैकेंसी है, एमटीएस की वैकेंसी है, मल्टीटास्किंग स्टाफ जो दसवीं पास पे होता है। इस तरह से आप देखेंगे ना तो हर तरह की पोस्ट आपको दिखाई देंगे। प्लम्बर की वैकेंसी है, मतलब हर तरह की वैकेंसी, स्टेनोग्राफी की वैकेंसी है, स्टेनोग्राफी जिसको आती है वो फॉर्म भर सकता है, ट्रांसपोर्ट वायरमैन, योगा इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आप कौन से पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप चुनाव कर लेंगे। फिर यहाँ पे आप अपना पूरा नाम, फिर पूरा नाम को यहाँ पे कंफर्म करेंगे, फिर यहाँ पे फादर्स नेम अपना लिखना है, फिर मदर्स नेम यहाँ लिखना है, फिर यहाँ कैटेगरी चुनाव करेंगे आप S C, S T, O B C या जनरल किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अपना कैटेगरी चुनाव करेंगे। दोबारा कैटेगरी को यहाँ कंफर्म भी कर देना है। फिर कैटेगरी का सर्टिफिकेट नंबर यहाँ देना, अगर आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट नंबर है तो दीजिए, ये ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो छोड़ भी सकते हैं। कैटेगरी सर्टिफिकेट इशू डेट भी यहाँ पे आपको बताना है कि कब कैटेगरी सर्टिफिकेट आपने बनवाया हुआ है। जनरल को यहाँ पे ये वाला ऑप्शन डिसेबल हो जाएगा, अगर आप ये जनरल चूज करते हैं तो आपका कैटेगरी हट जाएगा। लेकिन S C S T O B C को अपना देना पड़ेगा, ईडब्ल्यूएस वालों को अपना जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट की जानकारी यहाँ पे देना पड़ेगा, देख रहे हैं ना। अब यहाँ पूछ रहा है विकलांग है तो यस करेंगे और अपने विकलांगता के बारे में यहाँ पे बताएंगे, एग्री करेंगे यहाँ पे किस प्रकार के विकलांग है और इसमें से चूज करेंगे, नहीं है तो आप इसे नो करेंगे, यहाँ पे हट जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेशनलिटी इंडियन रहेगा, यहाँ डोमिसाइल चूज करना है आप कौन से राज्य के डोमिसाइल है। यहाँ पे एक आईडी प्रूफ आपको चुनाव करना है कि आप आधार कार्ड या पैन कार्ड कौन सा आईडी प्रूफ देना चाहते हैं उसका चुनाव करके और आईडी संख्या यहाँ पे लिख देंगे। जैसे मैंने आधार कार्ड चूज किया तो आधार संख्या लिख दूंगा। यहाँ पे इशू डेट यहाँ पे पूछ रहा है तो ये ऑप्शनल है, छोड़ दीजिएगा। और यहाँ पे प्लेस ऑफ इशू इंडिया यहाँ दिखाई रहा है, वैलिड, अब ये भी ऑप्शनल है, मतलब आईडी प्रूफ के वैलिडिटी के बारे में पूछ रहा है, यहाँ इससे ऑप्शनल है, आप देना दीजिए वरना इसे छोड़ दीजिएगा। फिर यहाँ पे आपको जेंडर बताना है, आर you government employ अगर है तो यस करिए, अपनी जानकारी बताइए, नहीं है तो नो करेंगे। Are you ex serviceman है तो यस करिए वरना नो करेंगे। Are you defence personnel disabling अगर इस तरह कैंडिडेट्स है तो यस करिए वरना नो करेंगे। Are you service clerk in arm force in last year, मतलब अगर आप जो है आर्म सर्विस फोर्स में ऑलरेडी जो है सर्व कर रहे हैं क्लर्क के पोस्ट पे तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको चुनाव कर लेना है, यहाँ अपना ईमेल आईडी लिखेंगे, कंफर्म करेंगे ईमेल आईडी को, मोबाइल नंबर लिखेंगे और मोबाइल नंबर दोबारा कंफर्म करनी है। यहाँ अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो आप यहाँ मोबाइल या लैंडलाइन नंबर दे सकते हैं, ये ऑप्शनल है, नहीं तो इसे छोड़ सकते हैं।
फिर यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे, यहाँ रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। सबमिट करते हैं आपका जो है कैंडिडेट्स आईडी यहाँ पे मिल जाता है। आप इसे नोट जरूर कर लेंगे। यहाँ लिखा हुआ है kindly note your candidates ID और यहाँ पे बोला गया है कि आपको जो है ईमेल और एसएमएस कर दिया गया है आपके ईमेल और मोबाइल नंबर पे login credential which are required to login. ये सब आपको जो है लॉगिन करते समय आपका रिक्वायर्ड होने वाला है। आप अपने ईमेल आईडी को चेक करेंगे ना तो वहां पे इनके द्वारा जो है एक कैंडिडेट्स आईडी और पासवर्ड भेज दिया गया है। ओके करेंगे, ओके करते ही अब आपको ये होम पेज पे लेकर आया गया। यहाँ कैंडिडेट्स आईडी लिखेंगे, जो पासवर्ड आपको मिला वो लिखेंगे, फिर इस कैप्चा कोड को भर के आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। आपकी सारी जानकारी यहाँ शो भी होता है। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे अब आपको ये सारे जो है ऑप्शंस को कंप्लीट करने हैं। यहाँ पे आप एडिट करना चाहते हैं, इसमें कुछ भी गलती तो एडिट कर लीजिएगा, नहीं है तो आप प्रोसेस टू स्टेप टू पे क्लिक करेंगे। अब आपका दूसरा स्टेप यहाँ देखिए खुल जाएगा। आपको क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिटेल्स भरना है जो भी एसेंशियल है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले चूज करना है कि आप कौन से पोस्ट के लिए, मतलब जो आपने पोस्ट चुनाव किया ना उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑटोमेटिक आएगा कि आप ये वो चुनाव कर लीजिए, जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन ऑटोमेटिक यहाँ सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। फिर बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम, इंस्टीट्यूट का नाम, एडमिशन डेट, पासिंग डेट और यहाँ पे स्टेट, किस राज्य से आपने वो जो है कोर्स कंप्लीट किया, ग्रेजुएशन है या मैट्रिक या इंटर है, जो भी आपका यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। फिर यहाँ पे आपका जो है बताना है कि have you extra qualification, do you have extra qualification, अगर है तो हाँ करेंगे और अपना जो है उस डिग्री के बारे में एडमिशन डेट, पासिंग डेट बता सकते हैं। एक्स्ट्रा कोई है एडिशनल देना चाहते हैं तो, नहीं तो नो कर देंगे। फिर यहाँ पे अपना जो है एड्रेस को फिल करना, यहाँ पे कंट्री चूज करेंगे, यहाँ पिन कोड लिखेंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे पिन कोड लिखते हैं। अब यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक स्टेट और डिस्ट्रिक्ट आ गया, यहाँ सिटी चुनाव कर लेंगे। फिर यहाँ तीन लाइन को यूज करते हो अपना विलेज, पोस्ट, थाना जो भी है लिखेंगे, या जो भी आपका एड्रेस, मकान संख्या, फ्लैट, गली, जो भी अच्छे से लिख देंगे। और यहाँ सेम है उसकी तरह तो इसको टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा इधर, नहीं है तो आप अलग रख देंगे और इसको मैनुअली आप लिखेंगे। जैसे यहाँ पे परमानेंट एड्रेस पूछ रहा है, यहाँ कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पूछ रहा है, तो किसी किसी का दोनों अलग होता है, किसी किसी का दोनों का सेम होता है, तो इसको टिक करते हैं, सेम सेम हो जाता है। फिर यहाँ पे प्रोसेस टू स्टेप थ्री पे क्लिक करेंगे। सेवन नेक्स्ट करते हैं। अगले स्टेप में आपको एक्सपीरियंस की जानकारी मांगेगा। तो देखिए जो पोस्ट आप चुनाव करेंगे ना उसके अकॉर्डिंग जो भी एक्सपीरियंस या क्वालिफिकेशन है वो सब आपको मैंडेटरी होगा भरना। तो सबसे पहले आप फॉर्म भरने से पहले एक बार आप अपने पोस्ट की चॉइस करेंगे कि आप कौन से पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। तो मेरे केस में यहाँ पे एक्सपीरियंस मैंडेटरी था तो इसीलिए यहाँ पे एक्सपीरियंस मांग रहा है, तो आप यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस बताएंगे और यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड करेंगे। अगर आपका मैंडेटरी नहीं होगा तो यहाँ आप नो कर देंगे तो ये हट जाएगा और उसके बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं। अगले स्टेप में अब आपको जो है एप्लीकेशन फी यहाँ पे जमा करना है, यानी चौथा स्टेप आपका पेमेंट का है। पेमेंट जमा करेंगे, उसके बाद से अपना जो है सिटी चॉइस करेंगे, एग्जाम सेंटर आप कहाँ रखना चाहते हैं। एग्जाम सेंटर आप चॉइस करने के बाद से अपलोड इमेज यानी फोटो सिग्नेचर आपको अपलोड करना होगा और प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म आपको कर लेना होगा। तो ये आगे का जो स्टेप है आप खुद से करेंगे, बहुत आसान है, आप इजिली जो है कर सकते हैं। City choice, upload image, signature और लास्ट में प्रिंट आउट हो जाएगा। यहाँ पे 2400 का मेरे केस में फी लग रहा है। हम यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट पे क्लिक करेंगे, अब जो है आपको पेमेंट गेटवे पर लेकर जाएगा। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फी जमा करने का ऑप्शन है। आप अपना एप्लीकेशन फी जिस भी माध्यम से जमा करना चाहते हैं जमा करेंगे और उसका जो है आगे प्रोसीड करेंगे। अब यहाँ पे एक चीज और ध्यान देंगे, यहाँ पे एक चीज लिखा हुआ है कि अगर मान लीजिए आपका यहाँ पे पैसा कट जाता है और आप जो है सक्सेसफुली नहीं कर पाते हैं तो आपको ट्वेंटी फोर आवर वेट करना है, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है। और यहाँ टोल फ्री नंबर भी दिया हुआ है, इस नंबर पे आप बात भी कर सकते हैं अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रही है, फी जमा कर दे, क्योंकि पैसा बहुत ज्यादा लग रहा है, चौबीस सौ तीन हजार रुपया लग रहा है, तो इसलिए इन्होंने जो है टोल फ्री नंबर दिया, आप इस पर कंप्लेन कर सकते हैं। यहाँ राइज योर क्वेरी का ऑप्शन है, इस पे भी जाके आप अपना जो है क्वेरी को राइज कर सकते हैं अगर कोई भी दिक्कत आती है उस केस में। तो आपका फी मान लीजिए कट गया तो आप यहाँ लिख सकते हैं और यहाँ पे चूज कर लेंगे उस पीडीएफ को, स्क्रीनशॉट को और कर सकते हैं राइज क्वेरी। यहाँ इंस्ट्रक्शन अगर आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे जो है इंस्ट्रक्शन में सारी जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है, आप एक बार जो है जानकारी को पढ़ के ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। आई होप फ्रेंड्स आपको समझ में आया होगा इस वैकेंसी के बारे में। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।